सब्सक्राइब अपने घर में शुरक्षित होंगे और सभी लेक्षिस भी देख रही होंगे तो अब तक हमने स्टार्ट किया था मोशन के चेप्टर में हम वेक्टर स्टार्ट कर चुकी है जो कि आपको पता है कि रिलेटिव वेलोस्टिक में किस तरह से निकालते हैं रिलेटिव वेलोस्टिक में क्या होता है कि जब भी कभी हमें एक बोडी की वेलोस्टि दूसरी बोडी के रिस्पेक्ट में निकालनी हो तो हम क्या करेंगे हम पहले वाली बोडी में से दूसरे वाली बोडी की वेलोस्टि घटा देंगे तो हमें क्या मिलेगा हमें ये मिल जाएगा कि कि रिलेटिव वेलोस्टि अफ बोडी ए विद रिस्पेक्ट टू बी क्या है अगर मैं A की वेलोस्टि निकालना चाहता हूँ B के रिस्पेक्ट में क्या है तो मैं क्या करूंगा A की वेलोस्टि में से B की वेलोस्टि को घटा दूंगा और घटाने के बाद जो भी मेरा वेल्यू आएगा अगर वो value positive है तो वो मुझे बताएगा कि पहले वाली body A की velocity B से ज़ादा है अगर value positive आती है तो क्या होगा value ज़ादा मिल्स वो क्या है A की velocity B की velocity से ज़ादा है और अगर मेरा VA-VB negative आता है तो हम कह सकते हैं कि हमारा A body की velocity B की velocity से कम है ठीक है अब अगली बात ही आती है कि अब हम जो relative velocity concept लगा रही है ये हमें ज़रूरत क्या है इसकी देखो nature का rule है कि everybody want to compare himself और herself with respect to him, him और her तो हर बंदा अपने आपको compare करना चाहता है कि मैं कहां पे हूँ और दूसरे बंदे का comparison में कहां stand करता हूँ तो वही चीज यहाँ पर है और physics तो जैसे क्या है physics तो आप हर जगा अब्दर्व करते हो तो relative velocity concept को में यह है कि अगर दो बोडी चल रही है तो अगर मुझे यह पता करना है कि एक बोडी दूसरे की मुकाबले कितना तेज चल रही है और कितना slow चल रही है वो हमारा है relative velocity concept इस concept में हम यह सीखते है कि किस तरह से अगर दो बोडी same direction में चल रही है तो किस तरह से हम उनकी velocity को compare कर सकते है क्योंकि vector में क्या होता है vector में हमारा magnitude और direction दोनों ही होते है तो उस magnitude और direction के basis पे हम यह पता कर सकते है कि जो हमारा magnitude है जो हमारा magnitude है वो हमारा कितना आया है positive आया है या negative आया है और direction का मतलब यह हुआ कि means इस relative velocity के concept में अगर हम direction की बात करेंगे तो direction is the main important thing which we have to consider तो direction का जो factor है वो vector के concern में जब भी हम कुछ करते हैं तो वो चीद बहुत important रहती है और ये हमें ध्यान रखनी होती है ये हमें ध्यान रखनी होती है तो इस तरह से I am start करते हैं आज का topic तो हम relative velocity vector कर चुके हैं अगर हम एक vector को एक vector के head से अगले vector का tail coincide करते हैं तो दो vector होगे एक vector A हो गया एक vector B हो गया मैंने एक vector A माल लिया दूसरा vector मैंने B माल लिया तो A vector और B vector हमने ये किया था ये हमारा A vector है let it is A vector let this is B vector तो ये दो vector हमारे पास हैं जिनकी direction भी है और magnitude भी है तो इस vector A का head आप देख सकते हो B vector के tail के साथ coincide कर रहा है तो इस मिला हुआ है तो triangular law vector addition ये कहता है कि अगर मैं एक vector A को इस तरह से रखता हूं कि उस vector A का head जो है वो B vector के tail के साथ coincide करें तो उस case में अगर मुझे resultant value निकालनी है तो हम कैसे निकालेंगे resultant value निकलेगी पहले वाले के tail से means A के tail से हम vector draw करेंगे जिसका head कहां होगा B पे टच करेंगा तो इसको हम बोलेंगे R vector R vector उस case में क्या होगा A plus B vector होगा this is called triangular law of vector addition जो की हमने last time किया था और आपको बताया था और हमने फिर इसको extend किया था polygon law of vector addition में आपको पता है ठीक अब में चीज़ी आती है कि अब इस vector के low को हम apply कैसे करेंगे apply कैसे करेंगे अब जब हमने graph बनाया था position vector का जब हमने दो particles का position निकाला था तो you will feel that कि अगर हमें दो particles A और B दी ओए था अगर आप diagram को correlate करोगे तो last time हमने बनाया था कि एक particle origin पे है फिर particle आपका A पे चला जाता है दूसरा particle आपका B पे चला जाता है तो दोनो particles ते case में अगर मुझे position vector निकालना है तो हमने क्या निकाला था subtraction किया था according to direction तो यह जो relative velocity concept है यह आपका उस position vector से ही आया है तो वहाँ से क्या दिखते है कि अगर हमें relative velocity किसी एक body की दूसरी body के respect में निकालना है तो हम क्या करते है we have to subtract the second body from the first body it means the value which we are obtaining that is the relative velocity of body 1 with respect to body 2 or you can say if you are having two bodies A and B if you want to find the relative velocity of A with respect to B then it will be found by VA minus VB अगर हमें B की A के respect में निकालना है तो क्या करेंगे VB minus VA तब तक हमने relative velocity concept किया उसको apply करके देखा फिर हमने दो case की थे इसमें एक आपका था same direction में और एक आपका था अलग अलग direction मिस अगर दो चीजें एक इडरेक्शन में जा रही है तब अगर हम relative velocity निकालते हैं तो कैसे निकलेगी और अगर दो चीजें एक दुसरे की तरफ आ रही है तो आपका relative velocity कैसे निकलेगी हमने अफजर्ब किया था कि same direction में resultant आपका subtract होया आपका कम आता है तो और अपकोदिक ड्रेक्शन में resultant velocity आपकी जादा आती है बढ़कर आती है ठीक है उसके बाद फिर हमने कुछ रिमेरिकल्स किये थे जो हमने equations के basis पे किये थे एक आदा हमने दो कल लास एक्सर में हमने 2-3 question किये थे तो आज unicom continue करेंगे जिससे के में और पैक्टिश हो जगे तो question है एप पार्टिकल स्टार्टिंग फ्रों रेस्ट has a velocity that increases linearly with the time as v is equal to kt यहाँ पर क्या बोल रहा है कि एक पार्टिकल मेरे पास है जो की rest से start कर रहा है और उसकी velocity है जो की vary कर रही है relation दे रखा है v is equal to kt आपको distance covered by it निकालना है इंदा first 3 second तो पहले 3 second में आपको distance covered निकालना है तो question क्या है question हमें दिया हुआ है पहला question हमें आज तो आपको एक equation दी हुई है जिसमें velocity linearly vary कर रही है v is equal to kt से v is equal to kt हमारे पास equation दी हुई है और हमें निकालना है कि पहली 3 second में कितना distance इसने cover किया तो एक particle है जो की rest रहा है और उसकी velocity linearly increase कर रही है और उसकी velocity जो increase कर रही है उसका relation हमें दिया हुआ है कि क्या v is equal to kt हमें उसका relation दिया हुए तो अब इस case में हम क्या कर सकते हैं हमें निकालना है distance हमें निकालना है distance तो जैसा कि हम जानते हैं कि distance जो होता है distance जो होता है वो speed multiplied by time होता है इसका मतलब क्या हुआ v into t अगर use करेंगे तो हम distance निकाल लेंगे लेकिन अब यहां पर v is equal to kt है तो हम directly नहीं निकाल सकते हैं अब क्योंकि हमें पता है कि v हमारा होता है dx by dt अगर माल लो x मेरा क्या है x मेरा distance है माल लो तो यह क्या है आपका dx by dt है और मुझे क्या निकालना है x निकालना है तो चुम क्या लिखूंगा इसको लिखूंगा dx is equal to v into dt इसका मतलब यह हुआ कि दी गई quantity को use करके मैं किस तरह से distance निकाल सकता हूँ पहले मैं वो देखूंगा अब बर मुझे यहां पर क्या दिया हुआ है मुझे यहां पर velocity दी हुई है और इस velocity को अगर मैं integrate करता हूँ integrate का मतलब क्या हुआ v dot dt यह क्या होता है dx होता है क्योंकि v क्या है हमारे पास v हमारे पास होता है dx by dt v क्या है v हमारा होता है x by t x क्या है distance है और t क्या है time है तो distance divided by time यह हमारा speed होता है तो speed into time क्या हुआ distance means dx is equal to v dt हो गया इसका मतलब मैं d गई quantity को use करके किस तरह से distance निकाल सकता हूँ वो पहले मुझे देखना पड़ेगा तो मैंने यहां observe कि अगर मैं यहां पर distance निकालना चाहता हूँ तो मेरे पास v की value दी हुई है क्या है k into t into dt और यहां पर dx है dx को में लिख दूँगा 1 into dx ठीक k यहां पर constant है t dot dt तो 1 को में लिख सकता हूँ क्या x की power 0 dx और मुझे general formula पता है कि अगर मैं x की end dx का integration निकालता हूँ तो क्या होता है x की power जो d भी power है उसमें एक add हो जाएगा और वो जो power एक बढ़कर आई है वो divide में आ जाएगी यह मैंना जर्ड़र formula होता है अगर मुझे x की power n dx का integration निकालना है तो it will be written as x की power n plus 1 divide by n plus 1 तो यहाँ पर मैंने 1 को क्या लिखा x की 0 क्योंकि function किसमें है x में है तो phone क्या बनेगा यहाँ पर x की 0 plus 1 by 0 plus 1 ठीक के constant है ठीक है क्या बनेगा t की 1 plus 1 divide by 1 plus 1 ठीक तो इसको मुखेंगे x की power 1 divide by 1 k t square by 2 x is equal to k t square by 2 यह मेरा आगया distance यह मेरा क्या आगया तो यह मेरा v is equal to k t से जब मैंने distance निकाला तो मेरा क्या आगया distance आगया k into t square by 2 अब मुझे time दिया हुआ है कि मुझे distance निकालना है in the first 3 seconds distance in first 3 seconds तो मुझे distance निकालना है पहले 3 seconds में तो मैं क्या करूँगा पहले 3 seconds मिन्स अब मेरा यह equation आगया distance की जो की v is equal to k t से निकालना मैंने इस relation से क्योंकि v मेरा क्या होता है dx by dt अब इस equation में अगर मैं t की value put कर देता हूँ 3 3 square by 2 it will be x is equal to 9 k by 2 x क्या है 9 k बटे में 2 तो x क्या आ गया the distance will be 9 k by 2 तो आपको v is equal to k t दिया हुआ था जो की velocity जिसमें time के साथ linearly increase कर रही है और ऐसे question में मुझे निकालना है distance तो पहले check कर लीजिए कि इस question में given quantity को किस तरह से use करके आप distance निकाल सकते हो अब मुझे पता है कि velocity into time क्या होता है distance होता है means speed into time क्या होता है distance होता है तो it means अगर मैं अब मुझे पता है कि V को मैं dx by dt लिख सकता हूँ कि जहां पर x क्या है distance है अब x मेरा distance है यह time है तो यह आपकी velocity आगी it means अगर मैं इसको multiply करके लिखना चाहता हूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ dx is equal to v dt और integration दोनों तरब मैं ने sign लगा दिया integration का तो dx को मैं लिखूंगा x की ट्रम में ताकि मैं इस formula को use कर पाऊँ अब मुझे पता है कि x की power n dx integration का formula होता है x की power n plus 1 divide by n plus 1 ठीक है अब 1.dx is equal to k.t.dt k.t.dt तो इसका मुज़र भी हुआ कि अगर मैं 1 को x की ट्रम में लिखूं तभी मैं ये formula लगा पाऊँगा तो क्या करेंगे x की power 0 है यहाँ पर formula क्या बनेगा x की जो power d हुई है उसमें 1 value add हो जाएगी divide by वो ही जो increased power है वो नीचे divide में आ जाएगी x की power 1 by 1 is equal to k t की power 1 plus 1 divide by 1 plus 1 this will be the solution of these two quantities on both sides t की तना आ गया t की power 1 power है 1 plus 1 divided by 1 plus 1 so it will give you x t 1 by 1 is equal to k t square by 2 तो हमारा x की आ गया x is equal to k multiplied by t square by 2 x की आ गया k multiplied by t square by 2 और मुझे निकालना है distance covered by the particle in the first 3 seconds हमें पहले 3 seconds में क्या निकालना है distance निकालना है वो क्या होगा मैं शिर्फ t की value पुट कर दूँगा जो की 3 seconds दी हुई है t की value 3 पुट किया 3 square by 2 k is a constant 9 k by 2 means distance is 9 by 2 times of k आ जाएगा तो यहाँ पर क्या है distance covered 9 k by 2 clear है तो integration or differentiation is the important tool or you can say it is very important tool as far as concerned to physics and mathematics so mathematics की बात तो तब होती है जब हम higher mathematics की करते हैं लेकिन physics में इसका हर जगय हम use करते हैं mathematically clear है तो इन चीजों का दिमाग में बठा लो कि अगर मुझे velocity निकालना है velocity can be written as dx by dt where x is the distance similarly acceleration निकालना है तो a is equal to dv by dt where v is the velocity of the body clear है next question देख लेते हैं in the next question stone falls freely from rest एक stone falls freely from that is coming यह हुआ कि अगर कोई पत्थर उपर से freely falling गिर रहा है so freely falling body मैंने आपको बताया था freely falling freely falling body के लिए u क्या होता है zero होता है अब यहाँ पर क्या है stone is falling freely so a stone ओपर से गिरता है the distance covered by it in the last second is equal to the distance covered by it in the first three second the time taken by stone to reach the ground तो क्या बोल रहा है कि अगर कोई stone उपर से नीचे की तरफ freely fall में गिर रहा है और वो कह रहा है कि अगर distance covered by the stone in the last second last second will be equal to will be equal to the distance covered by it in the first three second means जितना distance stone ने last second में cover किया वो equal है distance covered by the stone in the first three second तो अगर आपको ध्यान हो तो condition क्या है condition है distance distance covered by distance covered by the stone by the stone in last second in the first three in the first three seconds तो एक body एक stone है जो कि freely falling में है from rest इसकी initial speed क्या होगी zero होगी ठीक है अब condition दे रखिया है कि उस stone ने जितना distance cover किया last second में means जमीन से पहुँचने से एक second पहले तो मान लो उसने एन सेकिंड लिये जमीन पहुँचने पे stone ने ओपर से चलने से लेकर के जमीन तक पहुँचने पे एन सेकिंड लिये तो last second क्या होगा एन माइनस वन और अगर आपको ज्यान हो हमने distance traveled by the body in एनफ सेकिंड निकाला था जिसको हम बोलते हैं distance traveled by the body in the last second तो condition क्या है कि stone ने जितना distance last second में cover किया है वो equal है किसके जितना distance stone ने पहले तीन सेकिंड में cover किया for example अगर diagram बनाए इसका stone माल लीजे यहां से कितना शार्ट हुआ यह ग्राउंड है it means माल अगर stone यहां तक पहुँचा इस position तक पहुँचा यह वारा दो distance है यह दो distance है यह दो distance है वो equal होगा यहां से लेकर यहां तक पहुँच दो distance कवर किया हुआ means distance covered in the suppose 1, 2, 3 तो distance covered in first 3 seconds 1, 2, 3 पहले 3 seconds में जितना distance travel किया वो equal होगा distance covered by the stone in the last second means this one यहां से यहां चल लेकर तो अब हमें पता है कि distance travel in nth second होता है dn इसकों बोलते है distance traveled by the body in the last second और nth second it is equal to sn वो यह से लिए है यहां पर 3 है तो dn फूमना क्या होता है u plus a by 2 2n minus 1 और a यहां पर क्या होगा यहां पर a g हो जाता है क्योंकि उपर से नीचे आ रहे है तो a क्या होगा a is your plus g its value is 10 meter per second square क्योंकि motion कहा है motion आपका downwards है और downward मगर motion होता है तो इसका मतलब यह है कि आपका जो accession due to gravity है वो जो body है वो अर्थ की तरफ जा रहे है means उसी direction में है जिस तरफ आपका acceleration due to gravity act करता है क्या करता है act करता है अब u plus a by 2 into 2n minus 1 and this is un plus half an square अब n क्या है n is equal to 3 only for this case तो u देखो ओपर से करिया तो u तो 0 हो जाए यह 0 हो गया plus half into 10 into 3 square यहां पर u 0 हो गया 10 by 2 10 by 2 2n minus 1 so it is 5 into 2n minus 1 is equal to it is इतना बन जाएगा 45 2n minus 1 is equal to 45 divided by 9 we can write 2n minus 1 is equal to 5 5 and we can write 2n is equal to 5 plus 1 6 and n is equal to 6 by 2 that is n is equal to 3 second how much how much 3 second clear है थीक है तो n क्या आगया है आपर 3 second आगया है तो question क्या था कि अगर distance covered by the stone in the last second will be equal to distance covered in the first 3 second then find the time taken तो n मेरा क्या आगया 3 second क्या आगया 3 second ठीक है clear है तो वैसे भी और ली दिख रहा है तो उसने बोल दिया है कि ये distance cover किया वो इसके equal है इसका मतलब दोनों में टाइम क्या होंगे 3 second होगे तो ये मैंने prove भी कर दिया है क्या कर दिया prove तो इससे ये पता लग गया कि ये जो मैंने formula यूज गया ये वाकए ही last second के लिए है तो यहां से अगर n की value क्या आई 3 second इस यहां भी 3 second तो confirm हो गया है यहां पर कि जो मेरी n की value है 3 second आने से कि मेरा formula जो मेरे यूज रहे वो बिल्कुल exact और correct है ठीक है next question तो अगर इसी question में थोड़ा इसको modify करें तो क्या होगा so next question है in the next question यह भी तो लास्ट कुस्टन किया था यह हमने किया था vertical motion का तो next question में a stone dropped from the top of a tower travels a distance of 25 meter in the last second of its journey find the height of tower तो एक stone suppose की जहां से गिरना शाड़ करता है खिक तो last second का बोल रहा है means last second we know अब उपर से कुछ चीज गिरेगी तो you is going to zero होगा और a की value plus z it means we can take 10 meter per second तो आप कोई stone उपर से drop कर दिया गया मैंने आपको बताया था कि अगर किसी भी एक particular height से अगर स्टोन को डॉप कर दिया गया है या it is falling freely from the from some height या falling freely under gravity इसका मतलब यह हुआ कि आपकी Initial Speed क्या है जिरो है, क्या है, जिरो है, और और हम यह कह सकते हैं, इनिसल स्पीड जिरो आपकी है, उसके बाद, क्या होगा, अब इनिसल स्पीड जिरो है, और जो मुवमेंट है, वो सोन क्या है, वो डाउन वर्ड्स है, वो कहा है, वो नीचे की तरफ है, मुवमेंट इस डाउन वर्ड् हमारी मुवमेंट, वह नीचे की तरफ लाई करता है, हमेशा अर्थ की तरफ we तो इसलिए इटमिस जो अब्जेक्ट जा रहा है, स्टोन जा रहा है, वो जी की डिरेक्शन में जा रहा है, इटमिस जी पॉजटीव होगा, तो कुर्शन दिया हुआ है कि इस तेंस ब्रवा था तो इन ला से कि इस 25 ब्रव इस 10th इस 10th प्रव बाइब घ्ली आ stone in last second तो stone के द्वारा last second में जितना distance travel किया वो कितना है किसके एकवल है वो हमारा 25 meter के एकवल है तो अब हमारा formula क्या होता है लगे का dn वाला तो dn क्या होता है dn हमारा होता है u plus a by 2 2n-1 is equal to how much distance traveled by the body in last second of his journey 25 at the height of tolerance it will be 25 अब पहली बात तो इस question में मेरे पास क्या नहीं है end नहीं है तो क्यों ना मैं इसका end निकाल लूँ तो u 0 है a क्या है 10 है 10 by 2 2n-1 is equal to 25 and it is 5 so 5 into 2n-1 by 25 2n-1 is equal to 25 by 5 2n-1 is equal to 5 and 2n is equal to 6 and n is equal to 3 second तो n क्या है 3 second है 3 second means 25 meter cover किया उसने 3 second में 3 second ठीक है तो यहाँ पर मैंने time निकाल लिया कि जो पच्चिवड इसने travel किया है वो इस 3 second में travel किया है ठीक है अभी मैं सिर्फ time की बात कर रहा हूँ सिर्फ time की बात कर रहे हैं height of tower क्या होगी height of tower क्या होगी ठीक है तो n 3 second है तो ऐसे मैं क्या करते है देखिए u 0 है और v कुछ न कुछ होगी v कुछ न कुछ होगा तो अगर मेरे पास पूरा time आ जाए पूरा time आ जाए उस case में मैं क्या निकाल सकता हूँ उसका height निकाल सकता हूँ in this way I can find the height of the tower तो इस texture में हमने थोड़ा सा discuss किया revise revision किया हमने relative velocity concept को उसके बारे में हमने बात की कि अगर directions होगी तो ही हम relative velocity को apply कर पाएंगे क्योंकि vector की बात हो रही है तो vector की बात करते हुए direction is the most important parameter which we have to consider वो हमें हमेशा consider करना पड़ेगा अगर vector की बात कर रही है और हमने अब्जर्व किया कि same direction में कोछी चल रही है तो उनकी relative velocity हमेशा कम होगी अगर दोनों bodies एक उसरी की तरफ आ रही है उस case में उनकी relative velocity का resultant जो होगा वो जादा होगा अगर दो body एक 60 km प्रतिकंट एक स्पीटी चल रही है एक 30 से चल रही है तो और वो दोनों की direction एक दुसरी की तरफ है उस case में जो result आएगा वो जादा वाली value से जादा ही होगा 60 plus 30 will be 90 तो resultant velocity of the two bodies moving with 60 km per hour and 30 km per hour respectively will be 60 plus 30 is equal to 90 km per hour तो resultant velocity दो bodies की जो की same direction में चल रही होगी वो क्या होगा 60 minus 30 that is 30 km per hour ठीक means वो आपकी कम होगी clear है so I think कि आपको आज का lecture समझ आया होगा अगर फिर भी कोई doubt रह जाता है तो आप inbox में comment कर सकते हो और एक WhatsApp group बन जाएगा आपकी query के लिए especially वो हम बना रही है जैसे ही आप lecture देखना स्टार्ट करेंगे तो you will find a WhatsApp group for the students in which student can put their query about the topic, content whatever the question you want to ask तो आपको हर तरह से help किया जाएगा आपका किरिस लाएगे स्टार्ट लाएगा स्टार्ट वोडियायागे ऐखनाराञ्कों विन क्लेगे त Cem Eris कर दिस्ट कर दो गलता है